नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, दो सवालों के जवाब आप लोगों के माध्यम से मुझसे पूछे गए, सो सोचा कि उस पर आप लोगों को क्लैरिटी अच्छे तरीके से दे देता हूँ। सबसे पहले एक नोटिस बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं एएलपी की वैकेंसीज में बढ़ोतरी हुई है, तो बहुत बड़ी संख्या में आईटीआई वाले बच्चे यह बोल रहे हैं कि टेक्नीशियन का क्या सीन है, ये जो इस तरीके के नोटिस वायरल हो रहे हैं इसमें कितनी सच्चाई है, क्या सच में वैकेंसीज को बढ़ाकर पैंतीस हज़ार के आसपास कर दिया है टेक्नीशियन की। तो भाई आप लोगों को बता दूँ, यह नोटिस, इस तरीके के नोटिस जो आप लोगों के सामने अभी आ रहे हैं ये बिल्कुल फेक है। जब तक आप लोगों को ऑफिशियल साइट पे कुछ ना दिखे या फिर कोई ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको कुछ ना दिखे तो उस पर ट्रस्ट आप लोग जो है मत करो, जब तक कुछ ऑफिशियल आपको नहीं मिलता। आशा करता हूँ मेरी बातों को आपने गौर किया होगा। अब इसके अलावा एक और सवाल जो बार-बार मुझसे पूछा जा रहा है कि सर जो रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसीज आएगी इसमें आईटीआई अप्रेंटिस कंपलसरी रहेगा या नहीं रहेगा। दूसरा सर जी, जो हमारी रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसीज है इसमें वैकेंसीज आने की संभावना कब है, तो भाई और कितने पद आने की संभावना है। देखो भाई, इस तरीके के नोटिस आप लोगों के सामने है और यहाँ पर जो है आप लोगों को बार-बार बोला जा रहा है कि एक लाख के आसपास वैकेंसीज आएगी, तो ये कितनी सच्चाई है इसमें, इस पर अभी प्रॉपर ट्रस्ट नहीं कर सकते। जब तक ऑफिशियली कुछ आएगा नहीं तब तक हम लोग बोलेंगे नहीं। लेकिन बस इतना बता दूँ, रेलवे में ग्रुप डी की जो भर्तियाँ आएगी उसमें आप लोगों को आईटी अप्रेंटिस कंपलसरी देखने को मिलेगा। हाँ, हो सकता है कि कुछ वैकेंसीज के लिए जिसका सेग्रीगेशन मैंने करके आप लोगों को दिखाया था, एक बार फिर दिखा दूँगा, उसमें टेंथ पास की यहाँ पर रिक्वायरमेंट रहेगी। तो जो बच्चे ऐसे हैं टेंथ पास हैं वो भी अप्लाई कर पाएँगे, लेकिन उनके लिए कुछ रिजर्व पोस्ट होगी। लेकिन जो आईटी अप्रेंटिस वाले बच्चे हैं उनके लिए पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म वहाँ पर खाली रहेगा। आशा करता हूँ इस चीज़ से आप लोग अवगत हो गए होंगे। लेकिन बस इतना याद रखो, आईटीआई अप्रेंटिस कंपलसरी रहेगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कहीं से भी आपने अप्रेंटिस की हो आप लोगों को मौका मिलेगा, क्योंकि आपने देखा होगा रेलवे के जो नोटिस हैं वेस्टर्न रेलवे की साइट पे स्पेशली, वो अभी भी पब्लिश्ड है, डिपार्टमेंट ने उसको हटाया नहीं है। जो बीच में बातें उठी थी कि रेलवे से आईटीआई अप्रेंटिस हटा दिया जाएगा, ओनली टेंथ पास रखेंगे जैसे पहले हुआ था, ऐसा कुछ भी सामने नहीं आया है। अब Railway Technician की जो आप तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे नोट्स मुझसे परचेज कर चुके हैं, प्लीज़ हैंड रिटन नोट्स को केयरफुली आप लोग पढ़ें, एमसीक्यूज़ को केयरफुली पढ़ें, और जिन्होंने नहीं लिए हैं उनके लिए लिंक एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करके होम पेज पर ही आपको टेक्नीशियन की भर्ती के नोट्स दिख जाएँगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने नोट्स का जो बाय करने का ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा।
तो ये अपडेट थी जो आप लोगों को देनी थी। आशा करता हूँ कि आप लोग इससे अवेयर हो गए होंगे। बाकी सीसीएस वाले बच्चे अभी जो परेशान हैं, इनके लिए किस तरीके के मुद्दे चल रहे हैं आप सभी भली बातें जानते हैं, कितनी आप लोगों की बातों को सुना जा रहा है। ठीक है, बाकी धन्यवाद। जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है डिस्क्रिप्शन में है, आगे जो भी इंफॉर्मेशन आती है आप तक ज़रूर सर्कुलेट करेंगे। Thank you.